हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study Mantra by NK परिवार में। इस चैनल पर आपको लगातार मिलते रहते हैं आईटीआई से संबंधित क्लासें तथा आईटीआई से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट। कल हम लोगों ने जो देखा था पिछले वीडियो में, वो operating system के बारे में समझा था कि operating system क्या होता है। आज हम लोग इसी ट्रिपल सी क्लास में समझेंगे कि operating system के कार्य क्या हैं। तो संक्षेप में ये वीडियो देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। जैसे ही हम लोग देखते हैं operating system के कार्य, तो कल भी मैंने बताया था कि operating system जो यूजर होता है और जो मशीन होती है उसके बीच में इंटरफेस का कार्य करता है, मीडिएटर का कार्य करता है। इंटरफेस प्रदान करने के अलावा जो उसके कार्य हैं वो हैं चार मुख्य कार्य, जिसमें आता है memory management, process management, file management और इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट। ये चार मुख्य कार्य हैं इंटरफेस प्रदान करने के अलावा। तो इनके बारे में संक्षेप में समझ लेते हैं। तो जो पहला कार्य है मेमोरी मैनेजमेंट। तो मेमोरी मैनेजमेंट में operating system यह सुनिश्चित करता है कि जो भी मेमोरी है प्राइमरी और सेकेंडरी, उनका सही से उपयोग हो रहा है कि नहीं। मेमोरी के अंदर आपके मेमोरी लोकेशन होती हैं, तो सभी मेमोरी लोकेशन का अच्छे से उपयोग हो जाए। अगर हम कोई डेटा डिलीट करते हैं तो जिस लोकेशन से हमने डिलीट किया है उसी लोकेशन से वो डेटा डिलीट हो, किसी दूसरी लोकेशन का डेटा ना डिलीट हो जाए। और जहां से हमने डेटा डिलीट किया है वो लोकेशन फ्री हो जाती है, तो पूरा डेटा क्या हो जाता है, मेमोरी का जो स्पेस आगे फ्री होना होता है वो फ्री हुआ प्रॉपरली कि नहीं हुआ, ये सब कौन सुनिश्चित करता है, operating system. और इन सब कार्यों को क्या कहा जाता है, मेमोरी मैनेजमेंट कहा जाता है। तो मेमोरी को मैनेज करने का काम, अच्छे से उपयोग करने का काम operating system का है। दूसरा जो operating system का महत्वपूर्ण कार्य है वह है प्रोसेस मैनेजमेंट। जो भी कंप्यूटर प्रोसेसिंग करता है तो वो प्रोसेसिंग कैसे होगी, किस डिवाइस के पास डेटा जाएगा तो प्रोसेसिंग होगी, तो पूरा का पूरा प्रोसेस को मैनेज करने का काम करता है, प्रोसेस के फ्लो को मैनेज करने का काम करता है operating system, और इस कार्य को कहा जाता है प्रोसेसिंग मैनेजमेंट। आगे बढ़ते हैं और तीसरा काम है फाइल मैनेजमेंट। फाइल मैनेजमेंट क्या होता है, कंप्यूटर में हम लोग अलग-अलग सॉफ्टवेयर में अलग-अलग फाइल बनाते हैं। जैसे आपने एम एस वर्ड में कोई फाइल बनाई और उस पर आप डबल क्लिक कीजिए, आपके कंप्यूटर में अगर एम एस वर्ड इंस्टॉल है तो सीधे वो फाइल एम एस वर्ड में ओपन हो जाएगी। आपने कंप्यूटर को नहीं बताया कि इस फाइल को किस सॉफ्टवेयर में ओपन करना है। इसका मतलब operating system के पास ये पहले से सूचना थी, operating system को पहले से पता था कि ये फाइल एम एस वर्ड में ओपन करनी है। तो फाइल को मैनेज कर लिया operating system ने, इसी कार्य को कहते हैं फाइल मैनेजमेंट। अच्छा, फाइल को मैनेज करने के लिए, फाइल मैनेजमेंट के लिए operating system प्रत्येक फाइल के साथ एक एक्सटेंशन लगा देता है।
एक क्या करता है, एक्सटेंशन लगा देता है, जिससे कि वो बाद में पहचान सके कि कोई भी फाइल किस सॉफ्टवेयर में बनाई गई है। जैसे कि अगर एम एस वर्ड में कोई फाइल बनी है तो operating system में जो एक्सटेंशन लगाएगा वो लगाएगा डॉट डी ओ सी एक्स, अभी जो चल रहा है। पहले जो चलता था वो डॉट डी ओ सी चलता था। कोई फाइल अगर नोटपैड में बनी है तो उसके साथ एक्सटेंशन लग जाएगा डॉट टी एक्स टी। तो एक्सटेंशन भी आपसे ट्रिपल सी के एग्जाम में पूछ लेता है, तो वो हम अलग से वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, शायद अगले वीडियो में ही एक्सटेंशन के बारे में हम लोग बात करें। फिलहाल भी समझते हैं कि मेमोरी मैनेजमेंट और प्रोसेस मैनेजमेंट के अलावा फाइल मैनेजमेंट का कार्य भी कौन करता है, operating system करता है। आगे बढ़ते हैं और चौथा कार्य जो है वो है input output management. Input device पर डेटा को गैदर करना, डेटा इनपुट होता है तो कहाँ जाएगा, सीपीयू के किस हिस्से में उस डेटा को पहुंचाना है और कैसे आउटपुट डिवाइस के पास डेटा जाएगा। तो इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट करने का पूरा कार्य किसका है, operating system का ही है। तो ये operating system के चार मुख्य कार्य होते हैं। आप सभी लोग को अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें। आगे हम लोग देखेंगे operating system से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है, मेमोरी का पूर्ण उपयोग हो रहा है, यह कौन सुनिश्चित करता है? तो अभी हमने पढ़ा कि यह कौन सुनिश्चित करता है, यह कार्य operating system सुनिश्चित करता है। पहला ऑप्शन जो प्राइमरी मेमोरी लिखा है तो प्राइमरी मेमोरी मेन मेमोरी होती है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन जो लिखा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इसके बारे में आप लोग जानते हो, ये यूजर का कोई रियल टाइम काम करते हैं और मेमोरी का उपयोग हो रहा है, कौन सुनिश्चित करता है, operating system यह सुनिश्चित करता है। आप सभी लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरी सलाह है कि पूरा देखें और सभी वीडियो के बारे में आप लोग अपनी सलाह कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, जिससे मैं वीडियो का कंटेंट सुधार सकूं और अपनी जो कमियां रह जा रही हैं उनको आ, कम से कम कर सकूं या ख़त्म कर सकूं। तो आप लोगों से एक मैं सलाह मांग रहा हूं, इस वीडियो के बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज के दिन का दूसरा क्वेश्चन। पूछा निम्न में से कौन सा एक os का कार्य है? तो os का कार्य मतलब operating system का कार्य, एप्लीकेशन प्रोग्राम को रन करने के लिए प्लेटफॉर्म प्रदान करना बिल्कुल सही। यूजर को यूजर के लिए मशीन के साथ इंटरफेस प्रदान करना यह भी कार्य होता है। तो कुल मिलाकर ए बी दोनों क्या हैं, operating system के कार्य हैं। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में आप लोग जानते हैं कि जितने भी आपके operating system है सब सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। विंडोज, मैकटॉस और एम एस डॉस, ये तीनों क्या हैं, operating system ही हैं। कहने का मतलब ये तीन के तीनों सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं। तो ये तीनों के तीनों क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। आगे बढ़ते हैं, तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चन हैं। आप लोगों को अगर ऐसे वीडियो लगातार चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे चैनल पर ट्रिपल सी और आईटीआई की क्लासें आपको लगातार मिलती रहेंगी। एक बार पुनः आप लोगों से कहना है कि वीडियो के बारे में अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य क्लास या सूचना के साथ। तब तक के लिए आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। जय हिंद।